राम राम मेरे प्रिय दोस्तों, मैं आपका Tech with me आज मैं लेके आ चुका हूँ Realme का C51 मॉडल। मैं इस फ़ोन के दोनों कलर की Unboxing के साथ साथ रिव्यू दूंगा आज। इस फ़ोन में हमें दो कलर देखने को मिलते हैं, एक ब्लैक कलर, दूसरा ग्रीन कलर देखने को मिलता है। ये काफ़ी बजट फ्रेंडली फ़ोन है दोस्तों। ये फ़ोन हमें सिर्फ सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे में पड़ा है। इस फ़ोन में हमें four G B RAM, sixty four G B internal memory देखने को मिलती है। ये Realme की सी सीरीज़ का स्टार्टिंग मॉडल है। चलिए बिना किसी देरी किए पहले ब्लैक कलर की Unboxing करते हैं। बॉक्स ओपन होते ही हमें डेयर टू लीप लिखा देखने को मिलता है। ये रहा हमारा फ़ोन ब्लैक कलर में। लुक वाइज तो काफ़ी अच्छा लग रहा है ये फ़ोन। चलिए बॉक्स के अंदर देखते हैं हमें और क्या देखने को मिलता है। ये रहा हमारा चार्जर। हमें तैंतीस वोल्ट का सुपर वूक चार्जर देखने को मिलता है इसमें, जो कि हमारा फ़ोन तकरीबन वन एंड हाफ आवर में फुल चार्ज कर देता है। साथ में हमें सी टाइप केबल देखने को मिलती है। चलिए इसको साइड में रख के देखते हैं हमें और क्या देखने को मिलता है। इस फ़ोन के साथ साथ हमें एक कवर देखने को मिलता है और उसके साथ मैनुअल गाइड्स हैं। ये हमारे किसी काम के नहीं है तो इसको साइड में रखते हैं। कवर की ड्यूरेबिलिटी चेक करते हैं। कवर तो काफ़ी ड्यूरेबल है और फ्लेक्सिबल भी है। काफ़ी अच्छा बना है कवर, बिल्ड क्वालिटी कवर की काफ़ी अच्छी है। ये रहा हमारा फ़ोन। और लुक वाइज तो काफ़ी अच्छा दे रहा है ये फ़ोन। ऊपर शाइनिंग बॉडी है, नीचे मैट फिनिश है। चलिए इसको साइड में रखते हैं और हमारे चलिए बिना किसी देरी किए हमारे दूसरे कलर ग्रीन कलर की Unboxing करते हैं। मुझे Realme की ये बात काफ़ी अच्छी लगी कि जो लोग आईफोन नहीं खरीद सकते, जिनका बजट नहीं है आईफोन लेने का, वो भी इस प्राइस रेंज में आईफोन जैसी फ़ील उठा पाएँ। चलिए अब हमारे ग्रीन कलर की ओर एक बार नज़र उठाते हैं। ये रहा हमारा ग्रीन कलर। ओ भाई, ग्रीन कलर तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। ब्लैक कलर से ज़्यादा तो मुझे ग्रीन कलर काफ़ी अच्छा लगा है। काफ़ी शाइनिंग लुक दे रहा है ग्रीन कलर। फ़ोन तो काफ़ी हैंडी भी है साथ साथ। आठ हज़ार में Realme हमें अच्छी लुक, अच्छा चार्जर, अच्छी बैटरी लाइफ, अच्छी RAM, face lock, fingerprint, RAM expansion भी दे रहा है, जो कि आम कंपनीज इस रेंज में नहीं दे पाती। मुझे इस फ़ोन की बैटरी काफ़ी अच्छी लगी। मैंने इस फ़ोन को फुल चार्ज किया और मुझे इसने 10 से लेके 12 घंटे का बैकअप दिया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है इस फ़ोन की। चलिए हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है। जल्दी से इस फ़ोन के फ़ीचर्स की ओर एक बार नज़र डालते हैं। चलिए पहले कंपनी की ओर से दिए गए कवर को एक बार फ़ोन के ऊपर डाल के देखते हैं कि कैसा लगता है हमारा फ़ोन।
एक्चुअल वेट इस फ़ोन का 186 ग्राम है और कवर डाल के अप्रोक्सीमेट ये फ़ोन हमारा 198 ग्राम हो चुका है। लुक वाइज तो काफ़ी जहर लुक दे रहा है ये कवर डाल के फ़ोन। मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा इस फ़ोन। इसमें हमें फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिलता है, साथ ही फेस लॉक। लाइट वेट तो है, थोड़ा लाइट वेट ही है फ़ोन, इतना हैवी नहीं है कवर डालने के बावजूद भी। चलिए लुक वाइज तो ये फ़ोन पास हो गया है। चलिए अब इसके फीचर्स की ओर एक बार देखते हैं और पता करते हैं क्या ये फ़ोन पास होगा या फेल। इस फ़ोन की थिकनेस की बात करें तो इसमें हमें 7.99 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। इस फ़ोन का मुझे ये फीचर काफ़ी अच्छा लगा कि इसके साथ हमें रैम एक्सपेंशन भी देखने को मिलती है। हम फोर जी बी के साथ four G B RAM extend कर सकते हैं, जो कि हमारा फ़ोन रैम एक्सटेंड करने के बाद एट जी बी रैम हो चुका है। चलिए बात करते हैं इस फ़ोन के प्रोसेसर की। इस फ़ोन में हमें ऑक्टा कोर का प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि T six one twelve processor है। प्रोसेसर तो ठीक ठाक है। इस फ़ोन में हमें 90 हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट देखने को मिलती है। इस फ़ोन में हमें एंड्रॉयड 13 भी देखने को मिलता है। इस फ़ोन की डिस्प्ले हमें 6.74 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिलती है। ये फ़ोन एच डी रेजोल्यूशन पे वर्क करता है। चलिए अब हमारे फ़ोन की कैमरा क्वालिटी भी देखते हैं। इस फ़ोन में हमें 50 मेगापिक्सल का main camera and front 8 megapixel का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है। इस फ़ोन में हमें स्लो मोशन भी देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है इस फ़ोन में। आम फ़ोन में स्लो मोशन हमें नहीं देखने को मिलता है इस प्राइस रेंज में। जैसे कि आप देख ही रहे हैं, स्लो मोशन की वीडियो काफ़ी अच्छी चल रही है। बिना किसी देरी किए इस फ़ोन के और कैमरा फीचर्स की ओर वे नज़र डालते हैं। इस फ़ोन में हमें पोर्ट्रेट मोड भी देखने को मिलता है। चलिए एक बार इस फ़ोन के 50 मेगापिक्सल के मेन कैमरे पे एक बारी फ़ोटो खींच के देखते हैं कि पिक्चर क्वालिटी कैसी आती है। पिक्चर तो ठीक ठाक ही आई है दोस्तों, शार्पनेस तो है इस पिक्चर में, बाकी ज़्यादा जूम करें तो पिक्सल पाट जाते हैं इस फ़ोन में। और इस फ़ोन में हमें वीडियो के साथ साथ नाइट मोड भी देखने को मिलता है। जूम टेस्ट करते हैं इस फ़ोन का। इस फ़ोन का कैमरा टेन एक्स जूम पे वर्क करता है। इतनी अच्छी कैमरा क्वालिटी इस प्राइस रेंज में शायद ही किसी और फ़ोन की होगी। मुझे तो कैमरा इस फ़ोन का काफ़ी ही बेहतर लगा है बाकी फ़ोन को कंपेयर करें तो। आप जूम की पिक्चर देख ही रहे हैं, कितनी अच्छी आई है। सनलाइट में इस फ़ोन की पिक्चर्स तो काफ़ी अच्छी आती है, लेकिन नाइट में ये इतनी अच्छी पिक्चर नहीं दे पाता है फ़ोन। ओवरऑल इस फ़ोन की बात करें तो ये फ़ोन काफ़ी अच्छा है दोस्तों इस प्राइस रेंज में। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो make sure like the video and subscribe the channel. धन्यवाद।